अरे कितने ही लोग कहते हैं बा बाबा जी मेरी किस्मत नहीं चल रही है किस्मत डूबी हुई है बहुत मेनत कर रहा हूं भई तो smart work कर रहा था और smart work कर ले न फिर किस्मत आय ना सामने तो इसका पंजा मोड़ बेखा बाबा जी का तो ठीक हो गया तो चलिए बढ़ते हैं और बात करते हैं एक और धुआदार घमा साइंट टाइप के चैप्टर की नाम है वेव आपिक्स बस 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 बहुत हो गया अब सुलो सारे अब हम चंताएंगे तुम्हारे सितारे या देखो जब भी ना अपने को ये लगे ना कि मेरे से नहीं हो रहा है सुना करो हमेशा सुनो समझो इस बात को जब भी लगे न कि ऐसा नहीं हो रहा है अपन से तो उससे ये कहना ठीक है तू नहीं हो रहा है मत हो मैं मेरी कोशिश कर रहा हूं करके देख लेता हूं नहीं हो नहीं हो तेरी इक्षा नहीं हो न तेरी दिक्कत है तू नहीं हो रहा है मेरी दिक्कत नहीं है है न और जब भी लगी कि ये question आएगा ये question मेरे से नहीं हो रहा है तो दो बार तीन बार ना देख देख कर लिख लेना कुछ मत करना कुछ मत करना जादा सोचना मत जादा देख देख के लिख देना जब तुम देख देख के भी लिखो गे ना तो देख तो रहे हो ना यार वहाँ पर जा रह मैं gravity की बातें करूँगा मैं telescope के बारे में बातें करूँगा किसी ने नहीं करी थी और failure उनकी success का सबसे बड़ा reason था कि वो fail हुए तो यार तुम ना उस line पर ही चल रहे हो अगर तुम fail हो रहे हो और अगर pass हो रहे हो तो तुम ठीक है अपनी जगा पर बिल्कुल सही चल रहे हो बट failures के साथ थोड़ा सा ज़ादा लगाव है कारण यह है कि थोड़ा late चल रहे है बट चलते time ऐसा हो सकता है कि तुम उस peak को पकड़ ले जाओ तो यार समझो इस बात को अच्छे से बिल्कुल भी एक सोचो मत की मेरा क्या होने वाला है जो होने वाला है बहुत ही अच्छा होने वाला है कुछ करोगे तो कुछ नहीं से तो बहुत कुछ अच्छा होने वाला है मैं बार-बार बोलता हूँ बोलता रहूंगा और करवा के ही छोड़ूँ है चिंता मत करो अब की बार तो अपना है 95 बार तो चलो बात करते हैं वेव उप्टिक्स की यार वेव उप्टिक्स एक ऐसा चाप्टर है जिसको कितना भी पढ़ा लिया जाए पढ़ाने के बाद ऐसे लगता है कि शायद क्या समझ पाएं और सामने बैटे हुए भाई लोग बोलते हैं कि बाबा जी ये करूं की नहीं करूं तो यार मेरे से होगा की नहीं होगा तो यार होगा होगा ये तो शौरिटी है देखो करना क्या है तुमको definition of wavefront and its type ये सब वीडियोज है पहले से ही चैनल पर definition of wavefront and its type यस इसके based questions भी करवाए हैं मैंने वो कर लो ज़रूरी हैं बहुत ज़ादा proof of law of reflection and reflection using hygen's principle hygen principle का use करके reflection और reflection को proof करना ही है हमें इसके बाद numericals on Imax और Imin maximum intensity minimum intensity पर बेज numericals हैं ये तुम्हारी इक्षाय करना है तो ठीक है नहीं तो कोई बात नहीं बात करते हैं अपन लोग यंग्स double slit experiment भाईया ये आग बंद करके कर डालो इसको छोड़ना नहीं है यंग्स double slit पर बेज जो fringe width का derivation है और जो graph है उसका जो intensity pattern बनता है भाई करना ही करना है इस पर बेज मैंने logical questions numericals भी channel पर डाले हैं इस बार की pledge में आये थे जल्दी से जाओ और उन्हें कतम करो अगर तुमने अभी तक नहीं किये हैं तो diffraction using single slit भाई इस पर बेज numerical के chances भी damn sure 100% बन रहे हैं इस बार तो ध्यान से कर लो polarization में Brewster's law जो हमारे पास था जिसमें हम unpolarized light को polarize करते थे जब हम बात कर रहे होते थे reflection from a transparent surface से और polarizing angle की बात कर रहे थे और resolving पार यहां से अगर बनेगा तो बहुत hot की category का ही question बनेगा तो इसलिए अगर करना है तो ठीक है नहीं तो बहुत सारे लोगों के लिए concern है यह topic ठीक है तो यह polarization, diffraction और interference पर based यह जो मैंने points mention किये हैं और जो नीचे questions दिये हैं और proof of law of reflection and reflection using high guns principle प्लस जितने भी pledge के numerical or logical question के वीडियो हैं बहुत ही जादा जरूरी है करना कर डालो कुछ बिना सोचे भरोसा करो जीद तुम्हारी पक्की है चल्दी से ले लो इसका screen shot वापस तो यार यह हुए तुम्हारे पास wave optics की बाते हैं ठीक है और भी बहुत सारी बाते हैं अगले chapters में करते जाएंगे कुछ ना कुछ motivational talk inspirational talk भी हम करते चले जाएंगे पक्की बात है टेंशन मतलो बस करते चले जाओ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना, गलती से भी मत बूलना इस वीडियो में इतना ही जय हो